हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ठंडीयों में खाने की मज़ा आ जाए ऐसी लिलवा तुवेर की सब्जी। जो लिलवा तुवेर की सब्जी है ना, दाल रोटी राइस के साथ खाने में बहुत अच्छी लगती है और ख़ास करके ये ठंडीयों में लिलवा तुवेर बहुत सारी मिलती है। फ्रेश मिल रही है तो ज़रूर यूज़ करें, अगर नहीं मिलती है तो फ्रोज़न भी यूज़ कर सकते हैं। तो लिलवा तुवेर की सब्जी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है फ्रोज़न तुवेर। तो उसको हम पहले बॉयल करेंगे। बॉयल करने के बाद हम उसकी सब्जी बनाएंगे। तो बॉयल करने के लिए मैंने गैस पर पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। तो उसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। उसके बाद हम तुवेर डाल देते हैं। तो ये फ्रोज़न तुवेर है ना, तो उसको बॉईल होने में टाइम नहीं लगेगा। अगर फ्रेश वाली आप यूज़ कर रहे हैं ना तो उसको थोड़ा ज़्यादा बॉईल करना पड़ेगा। तो ये साइड हमारी तुवेर बॉईल हो रही है ना, तब तक हम सब्जी में डालने के लिए पालक हरे लहसुन की प्यूरी बना लेते हैं। तो ढेर सारा हरा लहसुन हम यूज़ करेंगे और ये सारी चीज़ें ठंडियों में बहुत मिलता है। तो सबसे पहले कंटेनर में डालेंगे पालक, उसके बाद डालेंगे ढेर सारा हरा लहसुन। उसके बाद थोड़ा पानी डाल के हम उसकी एकदम स्मूथ सी प्यूरी बना लेते हैं। तो पालक एंड लहसुन की प्यूरी मैंने बना लिया है, बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है। और दूसरी साइड हमने जो तुवेर को बॉईल करने के लिए रखा था ना, वो भी बॉईल हो गई है। तो चलिए गैस की फ्लेम बंद करके ये तुवेर को हम ए साइड रख देते हैं। और दूसरी साइड सब्जी बनाने के लिए गैस पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे तीन से चार टेबल स्पून जितना तेल। तेल गर्म हो जाए उसके बाद आधी स्पून जितना जीरा डालेंगे, हाफ टी स्पून जितना हींग डालेंगे और दो मिर्ची को मैंने कट कर लिया था, हरी वाली वो मैं डाल रही हूँ। उसके बाद डालेंगे हरा वाला प्याज। उसके बाद डालेंगे हम कड़ी पत्ता। सारी चीज़ें मैं हरी डाल रही हूँ और ये सारी चीज़ें विंटर में इजीली से मिल जाती है। उसके बाद डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर। उसके बाद डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अच्छे से प्याज को मिक्स करेंगे। अगर हरा प्याज नहीं डालना है ना तो सूखा वाला प्याज भी आप ले सकते हो। उसके बाद डालेंगे बॉईल किया हुआ लिलवा तुवेर। तुवेर डाल के अच्छे से हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद मैं तुवेर का हिसाब का डाल रही हूँ नमक और हाफ टी स्पून जितना फिर से हल्दी पाउडर डालूंगी।
अच्छे से तुवेर को मैंने मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद हमने जो पालक एंड हरे लहसुन की प्यूरी बनाई थी ना, वो मैं डाल रही हूँ। और हरे लहसुन की जो हमने प्यूरी बनाई है ना, उसका फ्लेवर है ना बहुत अच्छा आ रहा है। उसके बाद मैं डालूंगी थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं। अगर आपको ये सब्जी रसे वाली बनाना है ना तो पानी की मात्रा आप ज़्यादा ले सकते हो, बट मैं ज़्यादा नहीं डालूंगी। प्यूरी डाल के हम अच्छे से सब्जी को मिक्स करेंगे। उसके बाद थोड़ी सी हम टेस्ट कर लेंगे ताकि हमको पता चले कि नमक वगैरह डालना है या नहीं। थोड़ा सा मुझे नमक कम लग रहा है तो मैं डाल रही हूँ। ऊपर से मैं डालूंगी लेमन जूस। लेमन जूस है ना, ग्रेवी बहुत टेस्टी बनेगी। लेमन जूस डाल के सब्जी को अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम कढ़ाई के ऊपर ढक्कन बंद करके अराउंड एक से दो मिनट के लिए सब्जी को पकाएंगे, ज़्यादा नहीं। दो मिनट के बाद मैं देख रही हूँ तो ये तुवेर तो हमारी ऑलरेडी बॉईल थी और ग्रेवी तो पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पे हमारी मस्त टेस्टी वाली सब्जी बन गई है और एकदम सादी सिंपल सी ये सब्जी थी, बट बहुत टेस्टी बनी थी। और मैं ये सब्जी है ना सूखी टाइप की रखी है, ग्रेवी वाली रखना है ना तो भी आप रख सकते हो, बट ये सब्जी है ना मैं दाल राइस के साथ सर्व करने वाली हूँ तो मैंने ड्राई रखा है। ऊपर से डालेंगे धनिया, मस्त देशी वाला धनिया है ना, उसकी अरोमा भी बहुत अच्छी आ रही है। तो ये लिलवा तुवेर की सब्जी के साथ मैंने मस्त गर्मा गर्म रोटी भी बना लिया है और यहाँ पे हमारी गर्मा गर्म तुवेर की दाल भी बन गई है ये और हमारा राइस भी रेडी है। तो चलिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले प्लेट में सर्व करेंगे मस्त गर्मा गर्म हरे लहसुन से भरपूर लिलवा तुवेर की सब्जी।
Why you keeping me waiting?
तो ये सब्जी के साथ दाल है ना, तो ये सूखी सब्जी अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैंने लिलवा तुवेर की सब्जी सर्व कर लिया है। अभी हम सर्व करेंगे गर्मा गर्म रोटी। उसके साथ मैंने एक बाउल में ले लिया है बासमती राइस, वो भी हम सर्व करेंगे।
Why you keeping me waiting?
उसके साथ गर्मा गर्म मस्त टेस्टी वाली तुवेर की दाल। तो Winter Special हमारी गर्मा गर्म खाने की मजा आ जाए ऐसी लिलवा तुवेर की सब्जी बन गई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। एंड ये रेसिपी आप अपने फ्रेंड फैमिली के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। तो चलिए फिर मिलते हैं मेरी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।